song को कितना मैक्सिमाइज़ करें, कितना उसको बढ़ाएं, उसके वॉल्यूम को क्या करें क्या नहीं करें, सीधा ज़ीरो पे ला के छोड़ देते हो, ज़ीरो डीबी पे नेक्स्ट आप उसको मैक्सिमाइज़ करके छोड़ देते हो। ये गलती हमने नहीं करनी है, इसको आज हम सुधारने वाले हैं। तो गाइस, मैं हूं Nitin Nischal Nit-A, आप देख रहे हैं the Indian guitarist channel. आज हम बात करने वाले हैं कि हम सॉन्ग को spotify के लिए, यूट्यूब के लिए बेस्ट लेवल के जो है एक्सपोर्टिंग हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है जी। सो, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपका लाइक शेयर सब्सक्राइब मेरे को काफ़ी हेल्प करता है आगे बढ़ने में। तो गाइस, हम बात करने वाले हैं दो प्लगइन्स की। एक तो आपका जो है मैक्सिमाइज़र या फिर जिससे आप अपने सॉन्ग को मास्टर करते हैं, एक वो प्लगइन रहेगा। कुछ मैटर नहीं करता वो प्लगइन आप कौन सा यूज़ कर रहे हैं, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि उसका जो लेवल है वो आप कितना रखेंगे, ठीक है जी। दूसरा जो हमारा रहने वाला है वो है Youlean Loudness Meter. ये फ्री VST plugin है, काफ़ी अच्छा है, थर्ड पार्टी है, आपको इसमें नहीं मिलने वाला FL Studio में, तो ये आप डाउनलोड करके इसमें डाल सकते हैं। तो हम बात करने वाले हैं कि मास्टर करते टाइम आपको जो है वो कितना उसका लेवल रखना है, ठीक है जी। फॉर एग्जांपल मैं ओजोन नाइन ओपन करके बैठा हूँ यहाँ पे, ये इसको मैं एज ए मास्टर मैक्सिमाइज़र ले रहा हूँ। तो ये मेरा थ्रेशोल्ड लेवल है, ये मेरा सीलिंग है, ठीक है जी। पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि जितने भी जो आप सॉन्ग्स है उसको भी आप मास्टर करने जा रहे हैं तो उसका प्लीज़ सीलिंग को आप जो है या तो माइनस पॉइंट फाइव रखें या माइनस वन डी बी रखें। मैं प्रेफर करूँगा कि माइनस वन डी बी रखें, क्योंकि आजकल जितने भी एम्पलीफायर्स या स्पीकर्स आ रहे हैं जिन पे जाके लोग गाना सुनेंगे तो उनमें प्री बूस्ट जो पहले रहता है, उनके जो प्री एम्स है वो वो पहले ही एक डी बी जो है वो गाने को बढ़ा देते हैं। तो अगर आप पहले ही ज़ीरो डी बी कर दोगे, अगर वो वहाँ प्री एम्स तक जाएगा या उन स्पीकर्स तक जाएगा तो वो ज़ीरो डी बी का भी एक डी बी बढ़ा देगा, दो डी बी बढ़ा देगा, तो फिर हार्ड साउंड आता है, फटा हुआ साउंड आता है, वो हमें नहीं चाहिए। जो प्रोफेशनल सॉन्ग आप सुनते हैं उसमें आपने देखा होगा कि चाहे आप जितना मर्जी अपने जो है घर वाले स्पीकर को बढ़ा लें या जितने भी बाकी स्पीकर्स को बढ़ा लें, तो कभी भी आवाज़ फटती नहीं है। तो वो तो ट्राई करते हैं कि 1.2 या 1.5 तक भी उसको सीलिंग को रखते हैं। सीलिंग का मतलब आप समझ पा रहे हैं ना, जैसे मान के चले कि ये मेरी रूम की छत है और आपको मैं छत से ऊपर नहीं जाने दे रहा हूँ ना, मेरे पास कोई स्टिक है उसको ऊपर भेज रहा हूँ, बट छत उसको रोक रही है, उससे ऊपर नहीं जाने दे रही है। ऐसे ही सीलिंग हमारी काम करती है। अगर माइनस वन डी बी है तो चाहे आप जितना मर्जी मैक्सिमाइज़ कर दे, वो वन डी बी के ऊपर आपके साउंड को नहीं जाने देगी। सीलिंग ऐसा काम करती है। जो थ्रेशोल्ड है वो आपका जो है वो कंप्रेस करने का काम करता है कि कितना आप जो है वो कंप्रेस कर रहे हैं अपने गाने को। जितना जितना आप इसको डाउन करते जाएंगे उतनी उतनी जो है वो आवाज़ बढ़ती चली जाएगी आपके।
ठीक है जी, ये हमने समझ लिया कि मास्टर को कैसे करने वाले हैं इसमें सेटिंग। ठीक है जी, मैं फुल मास्टर लेक्चर नहीं बता रहा हूँ, मैंने पहले ही बताया कि मैं बिल्कुल फाइन क्वालिटी वीडियोस आपको बना के दूंगा। जो चीज़ें किसी ने नहीं बताई होंगी बट बारीक चीज़ें होंगी बट इंपॉर्टेंट होंगी, मैं उसके बारे में ही डिस्कशन करने वाला हूँ। mixing mastering म्यूज़िक बनाना कैसे बनाना है, बहुत सारे वीडियोस हैं, जाके आप देख सकते हैं। मैं ट्राई करता हूँ जो मेरा कंटेंट है वो डिफरेंट रहे, सारे चैनल से ही डिफरेंट रहे, ताकि मैं आपको वो चीज़ सिखा पाऊँ जो आपको किसी ने ना सिखाई हो। तो दूसरा हमारा रहेगा Youlean Loudness Meter. पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं। ये इसको आप इसकी सेटिंग क्या रखोगे, नीचे से आपने इसको स्टीरियो पे ही रखना है। यहाँ पे आप इसको अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। spotify, यूट्यूब, एप्पल म्यूज़िक सबका एक अलग-अलग लेवल रहता है। ठीक है, हम यहाँ पे spotify या यूट्यूब की बात करेंगे। अगर हमने spotify पर डालना है ऑडियो तो उसका हम कैसे रखेंगे, अगर यूट्यूब पर डालना है तो उसका हम वॉल्यूम लेवल कैसे रखेंगे। तो यहाँ पे जो मेन चीज़ है वो आ रहा है एल यू एफ एस, यानी कि एल यू एफ एस की फुल फॉर्म क्या है, loudness unit full scale. Loudness unit full scale जो है यूनिट, ये सारे जितने भी स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स हैं सब इसको यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपका गाना जो है वो फुल मास्टर होने के बाद माइनस फोर्टीन तक आ रहा है तो ये कोई दिक्कत नहीं करने वाला है। spotify जो है वो उसको आराम से आपका जो है वो गाना ऐसे ही एज it is डाल देगा। बट अगर माइनस फोर्टीन की जगह माइनस थर्टीन या माइनस टेन या माइनस ट्वेल्व तक पहुंच गया तो वो उसको कंप्रेस कर देगा, कंप्रेस करके माइनस फोर्टीन पे ले आएगा। अब आपको पता ही है कि वो ए आई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, अच्छे से कंप्रेस नहीं करेगी, बहुत गंदे तरीके से कंप्रेस करती है। तो अगर हम म्यूज़िक प्रोड्यूसर हैं, अगर आप साउंड इंजीनियर हैं, तो आप उसको क्यों कंप्रेस करने दें, आप उसको पहले ही कंप्रेस करके भेजें। अगर आप यहाँ पे कंप्रेस करोगे प्रोफेशनली तो वहाँ पे जाके उसको कंप्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। प्रोफेशनली आप पहले ही अच्छी क्वालिटी की फाइल दे रहे हो तो वो उसको कंप्रेस नहीं करेगा, वो एज it is ही भेज देगा। अगर आपका माइनस फोर्टीन से ज़रा सा भी बड़ा नियर अबाउट चल सकता है, minus fourteen one point one point two, but ज़्यादा ना हो, है ना। पर पहले ही अगर आपने बढ़ा के भेज दिया तो वो उसको है जो पास नहीं करेगा, वो उसको पहले कंप्रेस करेगा, पहले अपने एआई में उसको कंप्रेस करेगा, फिर उसको जो है वो आगे अपलोड करेगा। तो वो चीज़ का हमने ध्यान रखना है, हमने उसको पहले ही सुधारना है। फॉर एग्जांपल हम लेते हैं ये जो मेरा गाना रिलीज़ हो चुका है, बता देना आपने जाके प्यार देना है, लिंक यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा, मेरा नया सॉन्ग आया है। तो इसकी हम बात करते हैं कि इसका अभी देखते हैं कि एल यू एफ एस जो है हमें क्या बता रहा है। ठीक है जी, पहले हम वो सुनते हैं, चलिए।
गाने का म्यूज़िक बनाना सीख चुके हैं बट अभी तक mixing mastering करते वक्त दिक्कत आ रही है। होम प्रोडक्शन है, घर से काम कर रहे हैं तो ऑब्वियस है कि कम बजट होगा। तो अगर आप चाहते हैं कि mixing mastering अच्छे तरीके से कर पाए तो आपके लिए ही ये वाली ईबुक है जो मैंने लिखी है, ये आपके लिए ही बनी है। सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ की ये बुक है, इतने में तो आप बर्गर वगैरह भी खा लेते होंगे आराम से। तो ये नाइन्टी नाइन रुपीज़ दे के आपको इतना कुछ मिलने वाला है, इतनी नॉलेज मिलने वाली है कि आप, अ, कहेंगे कि ये मैं जो है वो इसका जो वर्थ है वो मुझे मिल गया है। ठीक है जी, अभी के अभी लिंक में जाके बुक को बाय करें और mixing mastering सीखें। Thank you so much.
एक चीज़ और जो है इसमें आपने ना Youlean Loudness Meter को नीचे रखना है, जो भी आपका mastering प्लगइन है उसके नीचे रखेंगे। अगर ऊपर रखेंगे तो फिर उसको आप एनालाइज नहीं कर पाओगे क्या मास्टर कर रहे हो, वो आपको सीधा डिफ़ॉल्ट जो रिजल्ट बताएगा। जो है Youlean Loudness Meter को आपको सबसे लास्ट में रखना है, बिल्कुल टेन नंबर में, ताकि जो भी आप प्रोसेसिंग कर पाएँ सबसे लास्ट में आपकी जो है ये क्वालिटी निकल के आपको मिल रही है। ठीक है जी, सुनते हैं पहले Youlean Loudness Meter जो हमें क्या लेवल दे रहा है spotify के लिए, अगर हमने इसको एक्सपोर्ट करना है तो। चलिए
बता देना, बता देना, बता देना, बता देना।
तो ये देख रहे हैं आप, ये रेड पार्ट, ये सारा रेड रेड रेड, ये बोल रहा है कि इसको काटो, ये बहुत ऊपर जा रहा है, इसको आप काटो। तो ये इसको काटने को बोल रहा है कि इसको कम करो, कम करो, कम करो। अगर आप खुद नहीं कम करोगे तो spotify खुद कर देगा, फिर आपके गाने की क्वालिटी वो ख़राब अपलोड करेगा। तो ये हमारा जो है एल यू एफ एस आ रहा है माइनस टेन पॉइंट एट तक जा रहा है, ठीक है जी। और जो ट्रू पीक है मैक्स वो हमारा माइनस पॉइंट टू तक जा रहा है, जबकि ये माइनस वन होना चाहिए। मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो बाकी स्पीकर्स का भी हमने ध्यान रखना है, तो यहाँ पे जो पीक है वो मैक्सिमम माइनस वन होना चाहिए। तो यहाँ पे आप इसको रिफ्रेश करोगे तो दोबारा से ज़ीरो हो जाएगा। अब हमने इसका ध्यान रखते हुए जो है ऑडियो फाइल को चेंज करना है, ठीक है जी। तो इसके लिए आप क्या चीज़ कर सकते हो, अगर आपने दोनों को इकट्ठे चलाना है तो आप यहाँ पे जाओगे, यहाँ पे सेटिंग पे जाओगे और इसको आप डी अटैच्ड कर दोगे। अब ये आपके सॉफ्टवेयर से अलग हो गया है, अब ये वापस से बंद नहीं होगा। आप ओजोन नाइन को लेंगे ऐसे ही इस तरी-, इसी, इसी तरीके से, उसको भी आप कुछ इस तरीके से जो है वो डी अटैच कर सकते हैं, वो भी फिर बंद नहीं होने वाला है। और फिर आपके दोनों जो है वो एक टाइम पे काम करेंगे। और अब हम देखेंगे कि जो हमारा सॉफ्टवेयर है वो किस तरीके से काम कर रहा है, दोनों को मिला के देखते हैं। चलिए जी,
बता देना, बता देना, बता देना, बता देना।
तो ये जो सॉन्ग है वो ऑलरेडी जो है मास्टर्ड हमने किया हुआ है, इसकी हम सेटिंग ख़राब नहीं करने वाले हैं। ये यूट्यूब और spotify के हिसाब से पहले ही मास्टर्ड होता है सॉन्ग, तो इसकी जो पुरानी फाइल है वो मेरे पास अभी नहीं है, तो ये मैंने फ़ाइल है यूट्यूब से ही डायरेक्टली उठाई है। तो मैं भी यहाँ पे जो है वो सेटिंग उस उन्होंने थोड़ी सी बढ़ा के दी है हमें। बट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जैसे आपके पास उस टाइम थ्रेशोल्ड का लेवल काफ़ी रहेगा, जैसे मेरे पास अभी ख़त्म हो चुका है ना, तो आपके पास उस टाइम पे काफ़ी लेवल रहेगा, तो आपको उसको इतना डिक्रीज रखना है कि ये वो माइनस फोर्टीन तक आ जाए और आपका ट्रू पीक सीलिंग का भी जो है वो माइनस वन तक जाए। अभी हमारे पास वो चीज़ नहीं आ रही है, तो हम क्या करेंगे, हम डायरेक्ट जो है वो हमारी फाइल को, हम हमारी फाइल का जो डायरेक्ट वॉल्यूम है वो उसको हम कम कर देंगे और हम लेवल को सेट करने की कोशिश करेंगे। बट आपने थ्रेशोल्ड को यूज़ करना है क्योंकि हमने ऑलरेडी मास्टर किया हुआ है, तो हम उस हिसाब से देखेंगे, ठीक है जी। तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ से थ्रेशोल्ड को ऊपर नीचे करके जो है इसका वो सेटिंग को चेंज करना है। तो हम क्या करने वाले हैं वो देखते हैं।
बता देना, बता देना बता देना बता देना।
सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं अब हमारा जो फाइल में काफ़ी फ़र्क पड़ चुका है, माइनस फोर्टीन तक इसका लेवल आ रहा है, यानी कि spotify को मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो file as it is upload करेगा, हाई क्वालिटी में ही अपलोड होगी। तो ये चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था, जो मैंने आपको भी बताया कि आपको इसके हिसाब से एडजस्टमेंट करनी है। अब दोबारा से जब फाइल सुनेंगे, फाइल का जो मैक्सिमम हाई वॉल्यूम पार्ट होगा आपने उसी को ही, उसी को ही सुनना है। तो दोबारा से आप सुनेंगे तो ये काफ़ी फ़र्क पड़ चुका है इसमें,
बता देना बता देना बता देना बता।
एक भी यहाँ पे रेड पार्ट नहीं आ रहा है। तो यही चीज़ मैं इसी, इसी की बात कर रहा था कि आपको एग्जैक्ट माइनस फोर्टीन के अराउंड आपको लेवल मिल रहे हैं। spotify आपसे यही चीज़ मांगेगा, इसी की हम बात कर रहे थे, जो कोई बताता नहीं है। अब आपको सुनने में भी लगे कि यार वॉल्यूम जो है वो काफ़ी अच्छा साउंड कर रहा है। तो सेम चीज़ अप्लाई होगी बाकी सारे प्लेटफॉर्म्स के लिए। मैं वैसे क्या करता हूँ, मैं सिर्फ spotify की सेटिंग ही करता हूँ, वो सेटिंग सब जगह चल जाती है, आपको अलग-अलग सब जगह करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बट मैं फिर भी आपको बता रहा हूँ यूट्यूब का क्या है कि माइनस वन डी बी उन्होंने और बढ़ा दिया है, वो माइनस थर्टीन तक भी उठा लेते हैं। अगर माइनस थर्टीन के ऊपर जाएगा तो वो आपको दिक्कत करेंगे, ठीक है जी। तो जैसे मैं क्या करता हूँ, अब मेरे पास जो फाइल है माइनस फोर्टीन की, वो मैं डालूँगा अब यहाँ पे, तो वो माइनस थर्टीन के तो अंडर ही आ रही है ना। दिक्कत वो कब तब करेगा अगर माइनस थर्टीन के ऊपर हो, फिर उसको वो कंप्रेस करेगा। बट जो माइनस फोर्टीन है वो ऑलरेडी माइनस थर्टीन के अंडर है, तो वो उसको कंप्रेस नहीं करेगा। तो इसलिए spotify की जो फाइल है वो यूट्यूब पे भी चल जाती है। एप्पल म्यूज़िक का हम देख लेते हैं, जो एप्पल म्यूज़िक है वो क्या चीज़ मांगता है, वो माइनस सिक्सटीन मांगता है। ये अब दिक्कत करेगा। एप्पल म्यूज़िक क्या करेगा, जैसे ही आप माइनस फोर्टीन वाली फाइल दोगे spotify वाली, वो उसको कंप्रेस करके माइनस सिक्सटीन पर लेके आएगा। वो बोलेगा कि मेरे को माइनस सिक्सटीन तक ही चाहिए, उसके बाद की मेरे को कंप्रेस करनी पड़ेगी। तो प्रेफर मैं यही करूँगा जो एप्पल म्यूज़िक है उसकी फ़ाइल आप अलग बनाया करें और बाकी सब प्लेटफॉर्म्स की एक फ़ाइल चल जाएगी spotify वाली। तो एप्पल म्यूज़िक आप अलग बनाए माइनस सिक्सटीन तक, जो है बाकियों, बाकियों की उसकी spotify की चल जाएगी माइनस फोर्टीन तक। समझ लिया हमने क्या डिस्कस किया। जो एल यू एफ एस है आपने उसका लेवल जो है वो इसी लेवल तक सेट करना है जहाँ पर येलो लाइन आ रही है, इसके ऊपर वो वैल्यू नहीं जानी चाहिए। तो इस वाले को आपने जैसे ही मैंने इसको सेटिंग कर दिया तो इसको आप सिंपल एक्सपोर्ट कर लेंगे। एक्सपोर्ट पे जाके वेव फाइल पे जाके आपकी सारी क्वालिटी जो हाई रहेंगी जिसमें भी आपने एक्सपोर्ट करना है आप आराम से इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये था हमारा spotify और यूट्यूब के लिए एक्सपोर्ट करने का तरीका। ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे। कुछ नया चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much guys for watching my video. जल्दी से मिलेंगे, फिर से मिलेंगे। सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.